हेलो दोस्तो मैं हूँ रिशव चार्जियर आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं अन्बॉक्सिंग और रिवी आफ दा कॉस्मिक बाइट केलिस्टो वायरलेस गेमपड तो वीडियो को पूरा देखिए अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकान भी दबा दीजिए और मुझे इस्टाग्राम पर फॉलो दिखते है एक्छल प्रोडक्ट पाकेजिंग तो यह दोस्तों फैकेजिंग ऐसे प्लास्टिक में आता है बाहर तो निकाल लेते हैं ठीक है प्लास्टिक निकाल ले तो कस्मिक बाइट शुच to God mode Calisto controller controller का picture दिया हो है wireless है यह दोस्तो तो next चलते हैं right side में क्या ले cosmic byte 380 mAh Li battery up to 8 meters wireless range vibration effects and turbo function पीछे L3-LS PC mode home button start backlit LED action button 12 numeric buttons include start home select फिर नीचे और क्या सब buttons RJ RS rubberized texture for enhanced grip turbo button d-pad back ठीक है उपर कुछ नहीं लिखा राइट साइड में और क्या लिखा है for all windows games x input and direct input 1 meter charging cable ठीक है एंड इस प्रड़क का link में description में छोड़ दूंगा तो चलिए खोलते हैं हम खोलेंगे ओके ओपन फिर इस तरफ दोनों फ्लाप्स को खोलेंगे स्लोली एट्स टेकिट आउट ओके ठीक है यह निकल गया उसके बाद मानुवल मानुवल में कुछ इंफर्मेशन दिया हुआ है रड़ किछे भी तो यह है ओके मानुवल हमारा इसके बाद देख लेते controller so this is the controller and controller के नीचे केबल आता है इसको कर लेते हैं तो controller के पीछे यह देर इस इस दो ब्लुटुटुट दॉंगल तो इस दो ब्लुटुटुटुट दॉंगल यह है हमारा चार्जिंग केबल क्युंकि यह बायरलेस है माइक्रो यॉस्ब चार्जिंग केबल और यह था अक्चॉल कंट्रोलर विच इस दे में तिंग अब देख सकते हैं कंट्रोलर वाँ देखने में तो इस मैट फिनिश एंट लुक्स गुट क्वालिटी कॉस्मिट का लोगो है फिर बैक स्टार्ट अर्बो तीन बटन आप देख सकते हैं आप यह था आप पीछ आप पीछे पीछ नहीं है इस यह यह रासो कंट्रोल सब्सक्राइब तो चार्जिंग के लिए यहां है पॉर्ट माइक्रो यस्बी अव स्लाइट है दोस्तों बट तो थोड़ा सा लगता है यस गुट क्वालिटी थोड़ा सा है जादा ने बट यस देख सकते हैं मैं जब पकड़ा हूं तो कैसे रहता है अभी एक्चली लगता है यह पेरिंग मोड में स्टार्ट हो गया था तो चलिए यूज करके देखते कैसा है बाट इस अव नया नया जब है तो वो था अन्बोक्सिंग उसके बाद मैं अपना एक्स्पिरियेंस भी शेयर करता हूं दोस्तों तो आल्मोस्ट वन एंड हाफ आफ आवर्स के लिए यूज किया मैं अन्बोक्सिंग करने के बाद सेटप प्र एंड नं-3 लाइट जलता है जलता है मैंनोल में क्लियर कट लिखा है तो वो मोड में करेंगे तो एंडौइट पर काम करेगा उसके बाद प्रॉसरस सिंपल था मैं देख भी पा रहा था कि इसे कंट्रोल हो रहा है कंट्रोल मतलब यह किस-किस में काम करता अभी के लिए त तो both for Android TV, अगर smart TV है, या अगर आप Mi Box 4K खरीदे हैं, तो उसमें भी काम कर रहा है, दोनों में ही मैं चेक किया, इसली एक step में काम कर रहा था, और अगर आप Mi Box 4K के बारे में और थोड़ा information जानना चाहते हैं, तो उसका भी link में description में दे दूँगा, तो basically अगर आपका non-smart TV है और उसको smart बनाना चाहते हैं, और अल्सो गेम्स खेलना चाहते हैं Android पर, तो you can check out, link in description. अभी build quality की बात करें, कैसे लगा इसको खेलते हुए, तो nice, थोड़ा सा heft है, बट feels good quality, controls भी सब easy to use है, ऐसे की नहीं लगा कि कुछ निकल जा रहा है, proper buttons भी, अच्छा quality का लगा, and मतलब कौन सा game खेला, उसके बाद करें, तो पहले तो मैं Real Racing 3 खेला, उसके बाद asphalt खेला, and last मैं Beach Buggy, सब half an hour, half an hour, one and half hour total खेला, तीनों में ही कोई भी problem नहीं था, easily खेल पा रहा था, and enjoy भी कर रहा था, क्यूंकि normally मैर को ऐसा खेलने का आदत नहीं है, बहुत दिन बाद खेला, तो अच्छा लगा, and definitely अगर आप भी मतलब wireless gamepad डून रहे है, तो this is a really nice option, pricing की बात करें तो around 1400 में आपको मिल जाएगा, and मतलब इसका जो design था, अब में भी मिलता है wireless, बट उसका design थोड़ा सा मतलब पुराना टाइप का रहता है, वेराज इससे उपर भी जाएगे, तो design almost similar ही मिलता है, तो मेरे को लगा, यह बीच में अच्छा था, and definitely खेलने के बाद मुझे तो अच्छा ही लगा, around 1400 में, it's a good option, and if you are also interested, तो मैं link description में छोड़ दूँगा, आप भी खरीच सकते है, and अगर video informative लगा दोस्तों ते एक like ज़रूर कर दना, helps the video reach more people, and अगर channel पे नए हैं तो subscribe, और के bell icon भी दबाजिए, मुझे instagram पे follow कीज़े, at the red rcmediaos, आज के लिए इतना है तो दोस्तों फिर से अगले video मिलेंगे, तब तक के लिए, bye bye and stay safe,